नमस्कार, मैं PRADYUMN TIWARI फलित ज्योतिष सूत्र कार्यक्रम के चौथे भाग को लेकर के उपस्थित हूँ। मित्रों, पिछले दो भाग से हम राशियों के विषय में चर्चा कर रहे हैं। आज भी हम राशियों के विषय में ही बातचीत करेंगे। मित्रों, राशियों के विषय में जानना बहुत ज़रूरी है क्योंकि ये पहली सीढ़ी है और इसको यदि हम ठीक से समझ लेंगे तो आगे फलादेश करने में आसानी होगी। आइए आज हम जान लेते हैं कि हमारे कौन से अंग से कौन सी राशि संबंध रखती है और राशियों की दिशाएं क्या हैं और राशियों के वर्ण क्या हैं। मित्रों, यहाँ पर बारह राशियों के नाम लिखे हुए हैं। मेष राशि सिर है, वृष राशि मुख है, मिथुन राशि गला और बाहें, कर्क राशि वक्षस्थल, सिंह राशि हृदय, कन्या राशि पेट, तुला राशि कमर, वृश्चिक राशि गुप्तांग, धनु राशि जंघा, मकर राशि घुटने, कुंभ राशि पिंडली और मीन राशि पैर। मित्रों, ये राशियों के अंगों के विषय में जानना इसलिए ज़रूरी है क्योंकि यदि आगे चल के हमें कभी इनमें से किसी अंगों का विचार करना हो तो हमें इन राशियों का कहीं ना कहीं सूक्ष्म में विचार करना होगा। जैसे आपको किसी के पेट का विचार करना है तो यदि आपको पेट का विचार करना है तो आपको कन्या राशि का विचार कहीं सूक्ष्म में करना होगा, इसलिए इनको जानना जरूरी है। अब जान लेते हैं कि राशियों की दिशाएं क्या हैं। ये एकदम सरल है। एक, पाँच, नौ इन नंबरों की राशियां पूर्व दिशा की स्वामी हैं। दो, छः, दस इन नंबरों की राशियां दक्षिण दिशा की स्वामी हैं। तीन, सात, ग्यारह इन नंबरों की राशियां पश्चिम दिशा की स्वामी हैं और चार, आठ, बारह इन नंबरों की राशियां उत्तर दिशा की स्वामी हैं। ये बिल्कुल सरल है, आप इसको याद कर लीजिएगा। ठीक ऐसे ही समझ लेते हैं राशियों के वर्ण क्या हैं। एक, पाँच, नौ ये क्षत्रिय वर्ण की राशियां हैं। दो, छः, दस ये वैश्य वर्ण की राशियां हैं। तीन, सात, ग्यारह ये शूद्र वर्ण की राशियां हैं और चार, आठ, बारह ये ब्राह्मण वर्ण की राशियां हैं। मित्रों, एकदम सरल है, इसको आप याद कर लीजिएगा, आगे आवश्यकता पड़ेगी। आज इतना ही, नमस्कार।